हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका R&R Pathshala में। मैं आज आपके लिए लाया हूँ फिर से संस्कृत के वो महत्वपूर्ण प्रश्न जो परीक्षाओं में कई बार पूछे गए हैं। जो मित्र नए हैं वो मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जिससे मेरे आगामी videos आपको डायरेक्ट मिलते रहेंगे। चलिए बिना देर किए हुए शुरू करते हैं। पहला प्रश्न, आज का पहला प्रश्न देखेंगे, पंचतन्मात्र किसका परिणाम है? पंचतन्मात्र किसका परिणाम है? तो इसका आंसर है अहंकार का। अहंकार का पंचतन्मात्र जो है वो अहंकार का परिणाम है। अगला प्रश्न देखिए, आश्वलायन गृह सूत्र किस वेद का है? आश्वलायन गृह सूत्र किस वेद का है? तो ये है ऋग्वेद का गृह सूत्र। अ-, अगला प्रश्न देखिए, शांत रस का को स्थापित करने वाला आचार्य है। शांत रस को स्थापित करने वाला आचार्य कौन है? वो है मम्मट। इससे पहले, मम्मट से पहले आठ रसों की ही गणना होती थी। अ, भरत ने भी आठ रसों के बारे में ही चर्चा की है, लेकिन मम्मट ने अपने काव्य प्रकाश में शांत रस का को स्थापित किया है, मूल रूप से शांत रस को स्थापित किया है। अगला प्रश्न देखिए, जरा मरण कृतम दुखम यह किसके लिए है? जरा मरण कृतम दुखम यह है पुरुष के लिए। सांख्य में पुरुष और प्रकृति का वर्णन हुआ है विस्तार से, वहीं पे ये जरा मरण कृतम दुखम कहा गया है, ये पुरुष के लिए प्रयुक्त हुआ है। अगला प्रश्न देखेंगे, रघुवंश में सीता परित्याग का वर्णन मिलता है। रघुवंश में सीता परित्याग का वर्णन मिलता है, तो यह है चतुर्दश सर्ग में। चतुर्दश सर्ग में सीता परित्याग का वर्णन मिलता है। अगला प्रश्न देखेंगे, तमसो मा ज्योतिर्गमय, तमसो मा ज्योतिर्गमय यह मिलता है, तो ये कहाँ मिलता है? ये मिलता है बृहदारण्यक में, बृहदारण्यक में। अगला प्रश्न देखेंगे, वाक्य होता है, वाक्य किसे कहते हैं? वाक्य कहते हैं साकांक्ष पद समूह है, साकांक्ष पद समूह को वाक्य कहते हैं। अगला प्रश्न देखिए, वेदांत सार में लिंग शरीर के अवयव कितने हैं? वेदांत सार में लिंग शरीर के अवयव कितने हैं? तो ये है सप्तदश, सत्रह, सत्रह है लिंग शरीर के अवयव हैं, वेदांत सार के अनुसार ध्यान रखेंगे। अगला प्रश्न देखिए, पाणिनि के मत में मुनि शब्द की संज्ञा होती है। पाणिनि के मत में मुनि शब्द की संज्ञा क्या होती है? घी संज्ञा होती है मुनि शब्द की। अष्टाध्यायी में पाणिनि ने यह चर्चा की है। अगला प्रश्न देखेंगे, भट्टनायक का भुक्तिवाद किस दर्शन के समान है? भट्टनायक का जो भुक्तिवाद है वो किस दर्शन के समान है? तो यह सांख्य मत के समान, सांख्य दर्शन के समान है। अगला प्रश्न देखिए, कविनामिह चक्रवृत्ति किसको कहा गया है? कविनामिह चक्रवृत्ति किसको कहा गया है? तो यह है बाण को, बाण को कविनामिह चक्रवृत्ति, और यह सोढल ने कहा, यह भी ध्यान रखने वाली बात है, सोढल ने बाण को कविनामिह चक्रवृत्ति कहा है। अगला प्रश्न देखिए, सरस्वती श्रुति महती महीयता, सरस्वती श्रुति महती महीयता किसने कहा है? तो ये कहा है कालिदास ने, कालिदास की सूक्ति है ये।
अगला प्रश्न देखेंगे, वस्तुनि अवस्तुआरोप, यह किसका लक्षण है? वस्तुनि अवस्तुआरोप है, यह किसका लक्षण है? तो यह अध्यारोप अध्यारोप का लक्षण है। अगला प्रश्न देखिए, वेदांत मत में स्थूल शरीर के प्रकार हैं। वेदांत मत में स्थूल शरीर के कितने प्रकार हैं? तो यह है चार प्रकार। वेदांत सार में स्थूल शरीर के चार प्रकार बताए गए हैं। अगला प्रश्न देखेंगे, महाभारत का बारहवां पर्व है, बारहवां पर्व, तो यह शांति पर्व। महाभारत में अठारह पर्व है और बारहवां पर्व जो है वो शांति पर्व है। अगला प्रश्न देखिए, पूर्व मीमांसा में भावना है, पूर्व मीमांसा में भावना है व्यापार विशेष, व्यापार विशेष का है भावना को। अगला प्रश्न देखेंगे, काल पुरुष की आत्मा है, काल पुरुष की आत्मा किसे कहा गया है? सूर्य को। कई बार ये प्रश्न पूछा गया है। अगला प्रश्न देखिए, तंत्र सार संग्रह के रचनाकार कौन है? तंत्र सार संग्रह के रचनाकार है मध्वाचार्य, मध्वाचार्य। अगला प्रश्न देखिए, विदुर नीति कहाँ मिलती है? विदुर नीति कहाँ मिलती है? ये है महाभारत में, महाभारत में। अगला प्रश्न देखिए, जगत का कारण है, जगत का कारण क्या है? माया। जगत का कारण है माया। अगला प्रश्न है, सायणाचार्य सबसे पहले किस वेद की व्याख्या की? सायणाचार्य ने सबसे पहले किस वेद की व्याख्या की? तो ये था यजुर्वेद। यजुर्वेद की सबसे पहले व्याख्या की। उन्होंने चारों वेदों की व्याख्या की है, ध्यान रखने वाली बात है, लेकिन सबसे पहले उन्होंने यजुर्वेद की व्याख्या की। अगला प्रश्न देखिए, वेदांत के अनुसार अग्नि से उत्पन्न होता है, तो अग्नि से उत्पन्न होता है जल, वेदांत के अनुसार। अगला प्रश्न देखिए, मेघदूत में रस है, मेघदूत में कालिदास की बहुत ही महत्वपूर्ण रचना है, तो इसमें विप्रलंब श्रृंगार, श्रृंगार का वर्णन है लेकिन विप्रलंब है, ये ध्यान रखेंगे। अगला प्रश्न देखिए, निर्वचन सिद्धांत है, निर्वचन सिद्धांत किसका है? निरुक्त का। निरुक्त में वेदों के जो शब्द है उनका निर्वचन किया हुआ है। अगला प्रश्न देखिए, फलावाप्तौ अति त्वरान्वितः, अति त्वरान्वितः व्यापारः किसका लक्षण है? ये प्रयत्न का, प्रयत्न का लक्षण है ये। फलावाप्तौ अति त्वरान्वितः व्यापारः प्रयत्नः। अगला प्रश्न देखेंगे, पाणिनीय शिक्षा में श्लोक है, पाणिनीय शिक्षा में कितने श्लोक हैं? साठ, षष्टि ही, साठ श्लोक है। अगला प्रश्न है, विधात्री अभिधात्री विनियोक्त्री भेद है, किसके भेद है? श्रुति के, श्रुति के भेद हैं ये। विधात्री अभिधात्री विनियोक्ति किसके भेद हैं? श्रुति के। अगला प्रश्न देखिए, संस्कार मात्र जनकम ज्ञानम किसका लक्षण है? स्मृति का। संस्कार मात्र जनकम ज्ञानम स्मृति ही। अगला प्रश्न देखिए, विश्वरूप दर्शन योग है, विश्वरूप दर्शन योग किसको कहते हैं? गीता के ग्यारहवें अध्याय को विश्वरूप दर्शन योग के नाम से जाना जाता है। उसमें उन्होंने अपना विश्वरूप दिखाया था ग्यारहवें अध्याय में। अगला प्रश्न देखिए, सभी लघु वर्ण किस गण में होते हैं? तो ये होते हैं नगण में। ये माता राजभान शलगम छंद का ये एक तरह से लक्षण है, जिसमें आप पता कर सकते हैं कि कौन से गण में कितने वर्ण होते हैं, दीर्घ होते हैं, गुरु होते हैं। तो नगण जो है उसमें सारे के सारे जो वर्ण होते हैं वो लघु होते हैं।
अगला प्रश्न देखेंगे, शोभनो राजा समस्त पद क्या होगा? शोभनो राजा तो ये बनेगा सुराजा, सुराजा। अगला प्रश्न, निर्गतासु नवाकस्य कालिदासस्य सूक्तिषु कहाँ मिलता है? निर्गतासु नवाकस्य कालिदासस्य सूक्तिषु ये हर्षचरितम में मिलता है। देखो कई बार क्वेश्चन ऐसे पूछ लेते हैं किसने कहा है, तो ये बाणभट्ट ने कहा है क्योंकि हर्षचरित बाणभट्ट की रचना है। या कई बार ये पूछ लेते हैं ये सूक्ति कहाँ मिलती है, तो ये हर्षचरित में, निर्गतासु नवाकस्य कालिदासस्य सूक्तिषु। अगला प्रश्न देखेंगे, शिशुपाल वध के प्रथम सर्ग का नाम है। शिशुपाल वध जो कि माघ की एक बहुत ही महत्वपूर्ण रचना है, तो उसके जो प्रथम सर्ग है उसका नाम है कृष्ण नारद संभाषणम, कृष्ण नारद संभाषणम। अगला प्रश्न देखिए, व्यंजन सन्निपात कहाँ होता है? व्यंजन सन्निपात कहा जाता है संयोग को। व्यंजन सन्निपात किसको कहा जाता है? संयोग को। अगला प्रश्न देखिए, अर्थशास्त्र के मत में विद्या के प्रकार हैं। अर्थशास्त्र के अनुसार विद्या के कितने प्रकार बताए गए हैं? तो ये है चार। अर्थशास्त्र के अनुसार चार प्रकार बताए हैं विद्या के। उरुचक्षा किसका विशेषण है? उरुचक्षा ये है वरुण का। अगला प्रश्न है, साधन चतुष्टय संपन्न है कौन होता है? सादर साधन चतुष्टय संपन्न है ये होता है अधिकारी, अधिकारी का लक्षण है ये। अगला प्रश्न देखिए, सामान्य घी संज्ञा होती है तो ये होती है पुल्लिंग की। घी संज्ञा पुल्लिंग शब्द की होती है सामान्यतः। अगला प्रश्न देखेंगे, दशकुमार चरित चरितम का प्रतिनायक कौन है? दशकुमार चरितम का जो प्रतिनायक है जिसको हम विलन बोलते हैं वो कौन है? मानसार, मानसार है। अगला प्रश्न देखिए, ऋचः सामान्य छंदांसी पुराणम यजुषा सह, यह कहाँ मिलता है? तो यह मिलता है अथर्वेद में। ऋचः सामान्य छंदांसी पुराणम यजुषा सह अथर्वेद मिलता है। अर्थ प्रकृति कितनी होती है? अर्थ प्रकृति कितनी होती है? पंच, पांच होती है अर्थ प्रकृति जो कि नाटक में प्रयोग की जाती है अर्थ प्रकृति, तो ये पांच होती हैं। अगला प्रश्न देखिए, विष्णु इमो, यहाँ कौन सी संज्ञा है? तो यहाँ प्रगृह्यम, प्रगृह्य संज्ञा होती है विष्णु इमो, इसमें प्रगृह्य संज्ञा हुई है। ज्ञाता सारोपि खल्वेक संदिग्धे कार्य वस्तुनि, ये कहाँ मिलता है? ज्ञाता सारोपि खल्वेक संदिग्धे कार्य वस्तुनि, ये सूक्ति कहाँ मिलती है? तो ये मिलती है माघ के काव्य में। माघ का काव्य, माघ का काव्य कौन सा है? शिशुपाल वधम, तो ये शिशुपाल वधम की सूक्ति है। अगला प्रश्न देखिए, स्वीया नायिका के कितने भेद हैं? स्वीया नायिका के कितने भेद हैं? तो यह है त्रयोदश अर्थात तेरह। स्वीया नायिका जो है उसके तेरह भेद हैं। अगला प्रश्न देखेंगे, पुरुषसूक्त में मंत्र है, पुरुषसूक्त में कितने मंत्र हैं? षोडश अर्थात सोलह। पुरुषसूक्त में सोलह मंत्र है। अगला प्रश्न देखिए, पंचावयव प्रयोग एव, पंचावयव प्रयोग एव परार्थानुमानम। पंचावयव का प्रयोग जो है वो परार्थानुमान में होता है, परार्थानुमान में। अगला प्रश्न देखिए, काव्यादर्श में कितने परिच्छेद हैं? काव्यादर्श में कितने परिच्छेद हैं? तो वो है तीन। काव्यादर्श में तीन परिच्छेद मिलते हैं। अगला प्रश्न देखिए, विवाह के कितने प्रकार बताए गए हैं? विवाह के कितने प्रकार हैं? आठ। आठ प्रकार बताए गए हैं। अगला प्रश्न देखिए, धर्मशास्त्र में कितने श्लोक हैं? धर्मशास्त्र में कितने श्लोक हैं? लाख, एक लाख श्लोक है। अगला प्रश्न, तंत्र सार के लेखक हैं। तंत्र सार के लेखक है अभिनव गुप्त। तो मित्रों, आज के लिए इतना ही। और ये वो प्रश्न है जो परीक्षाओं में कई बार पूछे गए हैं, तो ये रिपीट जरूर होते हैं क्योंकि बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्नों का एक संकलन है।